नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं एलईडी पर आने वाले एक फाल्ट को ठीक करना बताऊंगा। तो जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने एक एलईडी टीवी को ओपन किया हुआ है और इस पर दोस्तों फाल्ट क्या है, तो इस पर दोस्तों जो फाल्ट है इस मदरबोर्ड पर है। इस पर जो 12 वोल्ट है सप्लाई बन रहा है, लेकिन 5 वोल्ट सप्लाई नहीं बन रहा है। और दोस्तों मैं सबसे पहले आपको इस बोर्ड को पावर देकर आपको दिखाता हूं। दोस्तों आप मल्टीमीटर पर देखिएगा, आप देख सकते हैं 12 वोल्ट बन रहा है। और दोस्तों जो 5 वोल्ट सप्लाई है तो आप देख सकते हैं 5 वोल्ट सप्लाई नहीं बन रहा है। मैं आपको यहाँ भी 5 वोल्ट सप्लाई जो है चेक करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो 5 वोल्ट सप्लाई है तो नहीं बन रहा है। और इस पर दोस्तों जो प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम क्या है तो मैं आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाता हूँ। जो 5 वोल्ट सप्लाई है तो कहीं से shorting है। दोस्तों आप सुन सकते हैं कि हमारा बजर जो है बज रहा है, मतलब कि हमारा मल्टीमीटर बीप कर रहा है। तो 5 वोल्ट सप्लाई जो है तो ग्राउंड के साथ में कहीं से shorting है। तो आप दोस्तों इस फाल्ट को किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं, आज मैं उसी के बारे में एक छोटा सा जानकारी देने वाला हूं। तो इस पर जो फाल्ट है तो 5 वोल्ट shorting का फाल्ट है। आप देख सकते हैं ग्राउंड के साथ में 5 वोल्ट सप्लाई जो है शॉर्ट है। इस कारण से हमारा जो टीवी है तो ऑन नहीं हो रहा है और इसका जो एलईडी है यह भी बंद है। एक बार दोस्तों फिर से मैं आपको इसे पावर दे के दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसकी जो एलईडी है तो नहीं जल रही है। और आपको दोस्तों मैं एक बार फिर से यहाँ आपको इसका वोल्टेज जो है चेक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं 5 वोल्ट नहीं बन रहा है। केवल दोस्तों इसका जो 12 वोल्ट है वह बस बन रहा है, आप देख सकते हैं। अब दोस्तों हम इस फाल्ट को किस प्रकार से ठीक करेंगे। अब दोस्तों हम इस पर जो shorting का फाल्ट है तो ठीक करने के लिए इस 12 वोल्ट की बैटरी का उपयोग करेंगे। और यह दोस्तों इसका पॉजिटिव है और दोस्तों यह इसका निगेटिव है। तो हम क्या करेंगे कि इसका जो निगेटिव वाला पिन है हम दोस्तों यहाँ ग्राउंड में कहीं भी लगा देंगे। और इसे दोस्तों हम इस 5 वोल्ट वाले पिन पर दोस्तों हम एक सेकंड के लिए टच करेंगे इस प्रकार से।
इसके बाद दोस्तों हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि हमारा जो shorting है तो ठीक हुआ कि नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा जो shorting है तो आप देख सकते हैं shorting दोस्तों हमारा ठीक हो चुका है। अब मैं दोस्तों आपको इस कार्ड को चालू करके भी दिखाता हूँ। तो हम इसे यहाँ लगा लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने इसे पावर दे दिया है, लेकिन हमारा जो एलईडी है तभी नहीं जल रहा है। तो अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, तो हम दोस्तों इस पर अलग से 5 वोल्ट सप्लाई देंगे। जैसे कि हमारा shorting ठीक हो चुका है। अब दोस्तों हम जहां हमें 5 वोल्ट मिलना चाहिए तो वहां दोस्तों हम अलग से इस बक कन्वर्टर का यूज करेंगे 5 वोल्ट सप्लाई देने के लिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह इसका आउटपुट है, यह इसका इनपुट है। आप इस किट पर 5 वोल्ट से लेकर 15 वोल्ट डीसी सप्लाई दे सकते हैं। और यहाँ से दोस्तों इसका जो आउटपुट है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ जम्फर दिया गया है। अगर आप जम्फर 5 वोल्ट में कर देंगे तो आपका यहाँ जो आउटपुट है 5 वोल्ट मिलेगा। अगर दोस्तों आप यहाँ 3.3 वोल्ट पर जम्फर पर जम्फर कर देंगे तो आपको यहाँ 3.3 वोल्ट मिलेगा। इसी प्रकार दोस्तों आपको जितने भी जम्फर दिए गए हैं आप यहाँ जम्फर कर देंगे तो आपको उतने वोल्ट यहाँ आउटपुट पर मिलेगा। तो हमें दोस्तों 5 वोल्ट चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इस 5 वोल्ट वाले पॉइंट को दोस्तों हम जम्फर करेंगे इस प्रकार से। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे 5 वोल्ट वाले पॉइंट को जम्फर कर दिया है। अब दोस्तों हम इसे इनपुट देंगे 12 वोल्ट इस मदरबोर्ड से, और यहाँ से दोस्तों हमें 5 वोल्ट सप्लाई मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, तो 12 वोल्ट दोस्तों हम कहाँ से देंगे, तो आप देख सकते हैं ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है 470 म्यू एफ 35 वोल्ट वाला, तो हम दोस्तों 12 वोल्ट सप्लाई, जहां हमें 12 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है, हम यहां इसे 12 वोल्ट इनपुट सप्लाई देंगे। इस प्रकार से दोस्तों हमें 12 वोल्ट सप्लाई जो है इस बक कन्वर्टर को दे देना है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, तो जो 5 वोल्ट सप्लाई है तो आप देख सकते हैं यहाँ एक छोटा सा कैपेसिटर भी लगा हुआ है।
और दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ एक छोटा सा कॉयल लगा हुआ है, तो आप इस कॉयल के इस पॉइंट पर भी दोस्तों इसे इसका 5 वोल्ट सप्लाई जो है दे सकते हैं। तो हम दोस्तों क्या करेंगे कि इसका जो 5 वोल्ट सप्लाई है तो इस कैपेसिटर वाले पॉइंट पर ही ग्राउंड और इसका जो 5 वोल्ट सप्लाई वाला पिन है तो दोस्तों हम यहाँ सोल्डिंग करेंगे। तो हम दोस्तों ग्राउंड जो है तो यहाँ कहीं से भी दे देते हैं। आप देख सकते हैं मैंने ग्राउंड यहाँ दे दिया है। और अब दोस्तों हम जो 5 वोल्ट सप्लाई है तो दोस्तों आप यहाँ जहाँ 5 वोल्ट लिखा हुआ है यहाँ भी इस तार को जोड़ सकते हैं। मैं आपको दोस्तों इस वायर को यहीं आपको मैं जोड़ कर दिखाता हूँ। इस प्रकार से आपको इस 5 वोल्ट वाले पिन पर इसे दोस्तों आपको जोड़ देना है और आपको एक बार अच्छे से कनेक्शन को देख लेना है कि आपने दोस्तों कनेक्शन उल्टा तो नहीं किया हुआ है। तो दोस्तों हमारा कनेक्शन जो है प्रॉपर सही है। और अब दोस्तों मैं आपको इसे चालू करके भी दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने जैसे ही इसे पावर दिया इसका जो एलईडी है तो चालू हो चुका है। अब मैं आपको यहाँ दोस्तों आपको मैं 5 वोल्ट सप्लाई भी चेक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं 4.9 वोल्ट यहाँ मिल रहा है। और जो दोस्तों पैनल वाला वोल्टेज है यहाँ चेक कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ भी हमें 4.9 वोल्ट मिल रहा है। हमारा जो प्रॉब्लम है तो सॉल्व हो चुका है। अब दोस्तों मैं आपको इसे स्टैंड बाय से रिलीज करके भी दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा जो यह सेट है तो स्टैंड बाय से रिलीज भी हो चुका है, आप देख सकते हैं। इस प्रकार से दोस्तों कभी भी इस मदरबोर्ड पर अगर shorting का फॉल्ट आता है तो आप 12 वोल्ट की बैटरी का उपयोग करके shorting को ठीक कर सकते हैं। shorting चाहे 12 वोल्ट सप्लाई में हो या दोस्तों 5 वोल्ट सप्लाई में हो, लेकिन आपको विशेष ध्यान रखना है कि जब भी आप shorting को दूर करेंगे, चाहे shorting 12 वोल्ट में हो चाहे दोस्तों 5 वोल्ट में हो, आपको केवल एक सेकंड के लिए, मतलब कि पल भर के लिए ही आपको जो इसका पॉजिटिव सप्लाई है तो आपको टच करना होगा। आपको ज़्यादा समय तक लगाकर नहीं रखना है, इससे दोस्तों आपका मदरबोर्ड जो है तो जल जाएगा। तो आपको दोस्तों विशेष ध्यान रखना है। आप इस प्रकार से बैटरी का उपयोग करके shorting को ठीक कर सकते हैं।